अहे हालात से पूरी दुनिया चिंती थे, धाका से लेकर दल्ली तक हलचल तीज है, ऐसे में बिहार में भी सीमा वर्ती इलाकों में चौक सी बढ़ा दी गई है गुरुवार को किशन गंज के पास इसलामपूर सीमा तक सैकडों बांगलादेशी नागरिक पहुँच गए है ये लोग भारत में शरन लेने के लिए आ रहे थे, लेकिन बांगलादेशी नागरिकों को वापस उनके गाउं भिस दिया है रिपोर्ट के सर ये देखिए कैसे भारत सीमा पर गुस्पैट की कोशिस नाकाम करती गई सीमा पर जूटे सैकड़ों बांगलादेशी नागरिक इसलामपूर बॉर्डर पर गुस्पैट की कोशिस नाकाम बियस अफ ने बांगलादेशी नागरिकों को वापस भेजा बांगलादेश का मुद्दा हर कहीं पर छाया हुआ है बांगलादेश में उपद्रवी हिंद्वों को निशाना बना रहे है उनके घरों और दुकानों को लूटा जा रहा है लोगों की हत्या तक की जा रही है ऐसे में अपनी जान बचाने के लिए हजारों बांगलादेशी भारत के बॉडर की ओर भाग रहे है ठाका से दिल्ली तक हलचल तेज है तो बिहार में इस सरकार और प्रशासन अलर्ट पर है किशनगच से सटे बंगाल के इसलामपूर ठानक्षित्र में बांगलादेश की सीमा पर सैकलों बांगलादेशी नागरिक आ गए और भारत में शरण मांगने लगे बांगलादेशी नागरिकों के बॉर्डर पर जमा उने की सूचना मिलते ही बियसेफ हरकत में आ गया बियसेफ के अधिकारी और जवानों ने सभी नागरिकों को वापस उनके गाउं फेज दिया सीमा सुरक्षा बल का कहना है कि दो बियोपी में घुसपैट की कोशिस की गई लेकिन अधिकारियों और जवानों ने बांगलादेशी नागरिकों को समझा बुझा कर सभी को वापस भेज दिया सभी बियोपी पर अतिरिक्त जवानों की तैनाती की गई है आबाद स्थती से निबटने के लिए 24 घंटे सक्त निगरानी का निर्देश पी दिया गया है आसुष्म सिन्हा, निउज 18, किशन गज बागलादेश में हिंदू के साथ हो रहे अत्याचार पर विश्व हिंदू परिशद ने दुख जताया है विश्व हिंदू परिशद के कंद्रिय सलाहकार पदमशरी डॉक्टर आरिन सिंग ने कंद्र सरकार से हिंदू की रक्षा के लिए कदम उठाने की अपील किये उन्होंने का कि हिंदू पर हो रहे हमले चिंता का विश्व है उन्होंने दुनिया भर के मानवाधिकार संगठनों से भी आगे आने की अपील की है है सरकार के पर हम लोग दबाब बनाई रहे हैं साथ साथ हम इन प्रेस माध्यमों से दुनिया के लोगों को कहना चाहते हैं कि जो भी मानवाधिकार से सम्मंदित लुब एकती है जो मानवाधिकार पर काम करते हैं उनका भी यह कतब बनता है कि आज बंगलादेश में सफर होत हुए परिसान होते हुए हिंजुओं की रक्षा करें और ग्यार उक्रेक छूड़े सिब्रे के लिए जल लोटते हैं वापस